हेलो स्टूडेंट्स, आज हम चैप्टर रिवाइज करेंगे application of integration in one video. ठीक है, एक video में हम पूरे application of integration chapter revise करेंगे। application of integration में क्या है? Applications in finding the area under simple curves, lines, parabola, area of circles, ellipse etcetera, ये हमें फाइंड आउट करना है। अब हमारे पास application of integration में है क्या? पहले area under simple curve, area under simple curves. ठीक है, जैसे हमारे पास कोई कर्व है, ठीक है, जैसे मान लो ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है और ये हमारे पास कोई सिंपल कर्व है y equal to f x, और हमने ये एरिया फाइंड आउट करना है। ठीक है, ये लिमिट है हमारे पास x equal to ए और ये लिमिट है हमारे पास x equal to be. ठीक है, और इसे एरिया को हम बोल देते हैं ए बी सी और डी। हमने ये एरिया फाइंड आउट करना है। ठीक है, अब ये एरिया बिल्कुल देखो, ये एरिया तो हम फाइंड आउट कर नहीं सकते क्योंकि ये ना तो स्क्वायर है, ठीक है, ना रेक्टेंगल है, ना कोई सर्कल है। तो हम क्या करेंगे, इसमें स्ट्रिप ले लेंगे, एक बहुत ही स्मॉल स्ट्रिप। ठीक है, यानी ये बहुत ही स्मॉल स्ट्रिप होती है, ये with respect to d x करेंगे। ठीक है, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, एरिया हमने फाइंड आउट करना है। ये हमारे पास क्या होता है, D A area of elementary strip, area of elementary strip. ये स्ट्रिप इतनी ब्रीक होती है, इतनी यानी पतली होती है, ये एक तरह की ये रेक्टेंगल बन जाती है। ऐसी कितनी स्ट्रिप है, अब सभी स्ट्रिप को मिला के हम उसका एरिया फाइंड आउट करेंगे। और हमारे पास ये डी ए क्या होता है, वाई डी एक्स। ठीक है, अब हमारे पास area of A B C D किसका इक्वल होगा, area of A B C D integral of A to B, limit कितनी है, A to B Y D x. ठीक है, वाई की वैल्यू क्या है, एफ एक्स है, तो A to B f of x d x. तो ऐसे हम एरिया ऑफ कर्व यानी सिंपल कर्व के अंडर जो एरिया है हम ऐसे फाइंड आउट करेंगे, lower limit upper limit y और d x with respect to x. ऐसे इसका सेकेंड टाइप भी है, जब हमारे पास area with respect to y find out करेंगे। जैसे हमारे पास ऐसे भी कर्व हो सकती है, ठीक है, ये हमारे पास एक्स एक्सिस है और वाई एक्सिस है। अब हमारे पास ये कर्व भी तो हो सकती है, अब हमने ये एरिया फाइंड आउट करना है। ठीक है, ये ए टू बी है। अब हमारे पास जो स्ट्रिप है वो क्या होगी, डी वाई की। ठीक है, अब हमने एरिया फाइंड आउट करना है ए बी सी डी का। ठीक है, अब हम with respect to y area find out करेंगे, तो इसका एरिया क्या होगा, area of A B C D वो किसके इक्वल होगा, लिमिट ए टू बी। अब यहाँ हमारे पास ये जो कर्व है इसे हम क्या बोल देते हैं, x equal to f of y. तो यहाँ हमारे पास क्या हो जाएगा, एक्स डी वाई। अब एक्स की वैल्यू हमारे पास क्या होगी, ए टू बी, एक्स की वैल्यू क्या है हमारे पास, f of y d y. ठीक है, तो ऐसे हम एरिया इसका फाइंड आउट करेंगे, lower limit upper limit f y d y. ठीक है, ऐसे विद रिस्पेक्ट टू एक्स है और ये विद रिस्पेक्ट टू वाई है। अब हमारे पास ये कर्व भी हो सकती है जो कि एक्स एक्सिस के नीचे हो नेगेटिव में। ठीक है, तो इसकी लिमिट ए टू बी है और इसमें भी हम स्ट्रिप ले लेंगे। ठीक है, एक स्मॉल स्ट्रिप डी एक्स। ठीक है, तो हमारे पास ये जो कर्व है वो क्या है, y equal to f x है। अब हम ये एरिया पहले आपको पता होना चाहिए, एरिया कभी भी नेगेटिव नहीं होता, तो इसे हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, एरिया मॉड में a to b f of x d x, क्योंकि एरिया ये इसे हम एब्सोल्यूट वैल्यू बोलते हैं। एरिया कभी भी आपके पास नेगेटिव नहीं होता, अगर नेगेटिव में भी आ जाए तो इसे हम मॉडुलस में फाइंड आउट कर देंगे। एरिया यानी जो भी एरिया होगा मॉडुलस अगर नेगेटिव में आया तो उसे भी हम कभी भी एरिया आपको पता होना चाहिए नेगेटिव में नहीं आता। अगर आपके पास साइन का ग्राफ हो जैसे, अब हमें मालूम है ये डी एक्स, ये भी हमारे पास डी एक्स, ठीक है, ये ज़ीरो से लेकर पाई तक, ये पाई से लेकर टू पाई तक। अगर हम दोनों का एक साथ एरिया फाइंड आउट करेंगे तो ज़ीरो आ जाएगा, क्योंकि ये भी इक्वल है, ये भी इक्वल है, तो ये तो है पॉजिटिव फॉर्म में और ये हमारे पास है डिवाइड में, तो इसे हमने एरिया इसका कैसे फाइंड आउट करना है, जैसे अगर साइन का ज़ीरो से टू पाई से पूछ ले, तो जो ज़ीरो से पाई होगा ये तो अलग है f of x d x, और ये जो पाई से टू पाई होगा, ठीक है, पाई से टू पाई, इसे हम मॉड में रख लेंगे। ठीक है, इसे हम क्या करेंगे, मॉड में रख लेंगे, क्योंकि ये एरिया तो कभी नेगेटिव नहीं होता। अगर हम डायरेक्ट सॉल्व करेंगे ज़ीरो से टू पाई वो ज़ीरो आ जाएगा, लेकिन एरिया कभी भी ज़ीरो नहीं होता। तो ज़ीरो से पाई ये पॉजिटिव में है तो इसे पॉजिटिव में फाइंड आउट कर देंगे, और ये जो नीचे आ रहा है एक्स एक्सिस के नीचे आ रहा है ये तो नेगेटिव में है, तो इसे हम मॉडुलस में फाइंड आउट कर देंगे। ठीक है, तो ये थे कुछ, ये थे कुछ इसके रूल। अब जो जो यूज़ होगा जैसे सर्कल, उसकी इक्वेशन मैं आपको बता सबसे पहले पैराबोला। पैराबोला हमारे पास चार टाइप के हैं, y square four a x, ये आपने प्लस वन में पढ़ा हुआ है, ये हमारे पास राइट पैराबोला है y square four a x. फिर हमारे पास है y square minus four a x, ये हमारे पास लेफ्ट पैराबोला है y square minus four a x. अब हमारे पास है x square equal to four a y, ये हमारे पास अपर पैराबोला और x square equal to minus four a y, ये हमारे पास लोअर पैराबोला। ये चार पैराबोला आपने याद रखने। अब सर्कल की equation x square plus y square equal to r square, ये हमारे पास सर्कल की इक्वेशन है जिसका सेंटर क्या है, ज़ीरो ज़ीरो। ठीक है, वैसे जनरल इक्वेशन सर्कल की होती है एक्स माइनस एच का स्क्वायर वाई माइनस के का स्क्वायर इक्वल टू आर। यहाँ एच और के ज़ीरो है तो इसका सेंटर क्या होगा, ज़ीरो ज़ीरो। ऐसे ellipse x square upon a square y square upon b square equal to one, तो यहाँ ए ग्रेटर देन बी है तो यहाँ हमारे पास एलिप्स ऐसे होगा, यहाँ ज़ीरो से लेकर ए तक, यहाँ बी तक। अगर x square upon a square y square upon b square equal to one, अगर ए बी से छोटा हो तो यहाँ एलिप्स कैसे बनेगा, हॉरिजेंटल। ठीक है, यहाँ ज़ीरो से ए तक, यहाँ ये बस ये डायग्राम यूज़ होंगी एट्थ चैप्टर में। क्लियर है। अब हम कुछ क्वेश्चन ट्राई करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारे पास, find the area enclosed by the circle. अब हमने एरिया फाइंड आउट करना है सर्कल का। अब देखो सर्कल का सेंटर क्या दिया हुआ है, ज़ीरो ज़ीरो। सर्कल का सेंटर है ज़ीरो ज़ीरो और रेडियस कितना दिया हुआ है, ए। तो ये सर्कल की डायग्राम, सेंटर ज़ीरो ज़ीरो और रेडियस क्या दिया हुआ है, हमने ये एरिया फाइंड आउट करना है। तो हम क्या करेंगे, विद रिस्पेक्ट टू एक्स, अब हम एक एरिया फाइंड आउट कर लेंगे और उसे फोर के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, तो ये हमारे पास ओ ए और इसे हम बी बोल देते हैं। पहले तो एरिया ऑफ सर्कल किसके इक्वल आएगा, एरिया ऑफ सर्कल, ये फोर पार्ट है तो फोर इंटू फोर के साथ मल्टीप्लाई, लिमिट ज़ीरो से ए तक, और इसमें हमारे पास क्या आएगा, वाई डी एक्स। ठीक है, अब y की वैल्यू हम यहाँ से फाइंड आउट करेंगे। Y की वैल्यू हमारे पास क्या आएगी, root of a square minus x square. तो ये आ जाएगा हमारे पास four integration zero to a root of a square minus x square. अब a square minus x square की आइडेंटिटी आपको मालूम है, a square minus x square की आइडेंटिटी क्या है, x by two root of a square minus x square plus a square by two sine inverse x by a, और लिमिट ज़ीरो से ए। अब upper limit minus lower limit, अब यहाँ ए फुल फिल करोगे तो a by two a square minus a square, a square by two sine inverse a by a minus lower limit. अब ज़ीरो फिल करोगे ये सारा ज़ीरो, साइन ज़ीरो भी क्या होता है आपके पास ज़ीरो।
तो आपके पास वैल्यू आ गई a square minus a square zero, a square by two. अब ए के साथ ए कैंसिल, साइन इनवर्स वन कितना होता है, पाई बाय टू। तो आपके पास आ गया four into a square pi divide by four, four के साथ फोर कैंसिल, तो आपके पास एरिया आ गया pi a square square unit. तो एरिया ऑफ सर्कल आपके पास आ गया pi a square square unit answer. तो ऐसे करना आपने application of integral, ठीक है। अब चलते हैं second question, find the area of the region bounded by the ellipse. अब हमारे पास इक्वेशन किसकी है, एलिप्स की। तो हमारे पास है एक्स स्क्वायर बाय फोर का square, y square by three का स्क्वायर इक्वल टू वन। अब ये एक्स एक्सिस यानी ए की वैल्यू बी से बड़ी है, तो ये एलिप्स होगा आपके पास वर्टिकल। तो एक्स की लिमिट फोर है, यहाँ एक्स एक्सिस फोर है, ठीक है, और वाई एक्सिस क्या है ज़ीरो, यहाँ एक्स एक्सिस ज़ीरो वाई क्या है थ्री है। अब बिल्कुल सर्कल जैसे हमने इसका एरिया फाइंड आउट कर लेना और फोर के साथ मल्टीप्लाई कर देना। तो एरिया ऑफ एलिप्स ये हमारे पास क्या होगा, हम विद रिस्पेक्ट टू एक्स करके विद रिस्पेक्ट टू वाई भी कर सकते हैं, हम विद रिस्पेक्ट टू एक्स कर रहे हैं ज़्यादा क्वेश्चन। तो फोर के साथ मल्टीप्लाई, लिमिट ज़ीरो से लेकर फोर तक वाई डी एक्स, ठीक है। अब हम इसमें से वाई की वैल्यू निकालेंगे, x square upon sixteen y square upon nine equal to one. तो y square upon nine one minus x square by sixteen, y square by nine, sixteen LCM, तो four square minus x square by sixteen, तो y square is nine by sixteen, four square minus x square, तो वाई की वैल्यू आपके पास क्या आ जाएगी, root of nine by sixteen four square minus x square. अब नाइन का रूट क्या आ जाएगा थ्री और फोर का स्क्वायर सिक्सटीन का रूट क्या आ जाएगा फोर। तो ये है आपके पास y की वैल्यू। अब y की वैल्यू हम यहाँ फिल कर देते हैं, तो four into zero to four three by four root of four square minus x square. अब ये फोर के साथ four cancel, three zero to four root of four square minus x square. अब यहाँ फिर a square minus x square की आइडेंटिटी अप्लाई करेंगे, तो a square minus x square की आइडेंटिटी है x by two root of a square minus x square plus a square by two, four का square sixteen by two sine inverse x by a, और लिमिट है ज़ीरो से फोर। अब upper limit minus lower limit, अब four by two Four square minus four square sixteen by two eight sine inverse four by four minus lower limit. अब एक्स ज़ीरो फिल करो तो ज़ीरो, यहाँ एक्स ज़ीरो फिल करो तो ज़ीरो, तो ये आपके पास आ गया three, four square minus four square zero, four के साथ फोर कैंसिल, तो साइन इनवर्स ऑफ वन। अब साइन इनवर्स वन की वैल्यू आपके पास क्या है, पाई बाय टू, ये cancel four, four into three twelve pi square unit आपका आंसर है। ये किस क्वेश्चन का आंसर है, एलिप्स का। ठीक है, देखो दोनों क्वेश्चन हमने सर्कल का भी किया, एलिप्स का भी किया। इंटीग्रेशन का एक ही फॉर्मूला यूज हो रहा है, root of a square minus x square. ठीक है, ये थे हमारे दो तरह के क्वेश्चन, सर्कल और एलिप्स। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक है the area of the region bounded by a curve and a line. अब क्वेश्चन करते हैं इसके, इसका क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारे पास, find the area of the region bounded by the curve y square equal to x और लाइन दी हुई है x equal to one two four and the x axis, मतलब एक्स एक्सिस के ऊपर का एरिया फाइंड आउट करना है। तो पहले तो हमें मालूम होना चाहिए y square equal to x, ये क्या है, पैराबोला। कौन सा पैराबोला है, राइट पैराबोला। और लिमिट कितनी है, वन से लेकर फोर तक। तो ये एरिया हमने फाइंड आउट करना है। और एक्स एक्सिस यानी एक्स एक्सिस के ऊपर का एरिया फाइंड, अगर एक्स एक्सिस ना लिखा होता तो नीचे का एरिया भी फाइंड आउट करना था। अब हम स्ट्रिप ले लेंगे, ठीक है, with respect to x find out करेंगे और area A B C D का फाइंड आउट करेंगे। अब area of A B C D, A B C D equal to limit one to four y d x, तो वन टू फोर, अब वाई की वैल्यू हमारे पास क्या आएगी, रूट एक्स। ठीक है, रूट एक्स हमारे पास क्या होता है, एक्स की पावर वन बाय टू। अब इसकी इंटीग्रेशन वन बाय टू में वन ऐड कर दोगे तो हमारे पास थ्री बाय टू डिवाइड में three by two one two four. अब थ्री बाय टू हमारे पास क्या हो जाएगा, टू बाय थ्री, और अपर लिमिट फोर फोर की power three by two minus one की पावर थ्री बाय टू। अब फोर की पावर थ्री बाय टू है, इसे हम क्या लिखेंगे, टू का square whole power three by two, one की power three by two is one, two के साथ टू कैंसल, टू की power three eight, eight minus one seven, तो seven into two fourteen by three square unit answer है। क्लियर है क्वेश्चन? तो ये था हमारा question number three, area of the region bounded by a curve and a line. अब एक और क्वेश्चन ट्राई करते हैं। अब क्वेश्चन नेक्स्ट है हमारे पास, find the area of the region bounded, find the area of the region in the first quadrant enclosed by the x axis, यानी फर्स्ट क्वाड्रेंट का एरिया फाइंड आउट करना है। और लाइन दी हुई है हमारे पास y इक्वल टू एक्स और सर्कल दिया हुआ है x square plus y square equal to thirty two.
तो पहले तो हमारे पास सर्कल है x square plus y square और थर्टी टू को लिख सकते हैं रूट थर्टी टू का स्क्वायर, यानी सर्कल आ गया x square plus y square, thirty two को लिख सकते हैं फोर रूट टू का स्क्वायर। ये हमारे पास है सर्कल और लाइन हमारे पास दी हुई है y इक्वल टू एक्स। ठीक है, अगर हमने लाइन के पॉइंट निकालने हो तो क्या पॉइंट आएंगे, दोनों इक्वल है। ठीक है, zero zero one one three three, यानी ये फोर्टी फाइव डिग्री की लाइन बनेगी। पहले तो हम सर्कल बनाते हैं, ये हमारे पास सर्कल और इसका रेडियस कितना है, फोर रूट टू। ठीक है, अब लाइन के पॉइंट जीरो जीरो वन वन, तो ये कौन सी line y equal to x line क्या होगी, फोर्टी फाइव डिग्री। अब हमने एरिया कौन सा फाइंड आउट करना है, एक्स एक्सिस को टच करता हूँ फर्स्ट क्वाड्रेंट में, ये एरिया फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो पहले तो ये पॉइंट फाइंड आउट करेंगे, ये कौन से पॉइंट पे कैंसिल करता है और विद रिस्पेक्ट टू एक्स करेंगे सॉल्व। ठीक है, d x with respect to x, ये ओ ए बी और सी। ठीक है, पहले हम क्या फाइंड आउट करेंगे, ओ ए बी एरिया, फिर क्या फाइंड आउट करेंगे, ए बी सी एरिया। अब दोनों को ऐड कर देंगे। पहले अब हमने पॉइंट फाइंड आउट करना है ये कौन से पॉइंट पे एक दूसरे को कट करते हैं। देखो हमारे पास क्वेश्चन है एक्स स्क्वायर, सर्कल है x square plus y square equal to thirty two और वाई इक्वल टू एक्स है। अगर हम वाई की वैल्यू एक्स फिल कर देते हैं तो x square plus x square equal to thirty two, two x square equal to thirty two, x square thirty two divide by two sixteen, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, रूट ऑफ सिक्सटीन। तो एक्स की वैल्यू क्या है, प्लस माइनस फोर। हमें तो प्लस फोर चाहिए, यानी यहाँ एक्स की वैल्यू फोर है, यहाँ हमारे पास क्या होगी, नेगेटिव फोर, हमें तो प्लस फोर चाहिए। ठीक है, तो ये दोनों किस पॉइंट पे कट रहे हैं, एक्स फोर और वाई भी फोर, क्योंकि एक्स और वाई दोनों इक्वल है। अब हम एरिया फाइंड आउट करेंगे। पहले रिक्वायर्ड एरिया वो किसके इक्वल होगा, इंटीग्रेशन, पहले area of O A B plus area of A B C, O A B और ए बी सी। तो ओ ए बी का एरिया क्या है, लिमिट कितनी है, ज़ीरो से लेकर फोर तक, ज़ीरो से लेकर फोर तक। अब ये किसके अंडर है, लाइन के अंडर है ये एरिया, तो लाइन की वैल्यू क्या है, वाई इक्वल टू एक्स, तो एक्स डी एक्स प्लस अब फोर से लेकर रेडियस कितना, फोर रूट टू तक। अब इसमें से हम y की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे तो y की वैल्यू क्या आएगी हमारे पास, फोर रूट टू का स्क्वायर और माइनस एक्स का स्क्वायर। अब इन दोनों को सॉल्व करके हम एरिया फाइंड आउट करेंगे। अब सबसे पहले x, x की इंटीग्रेशन क्या है हमारे पास, एक्स स्क्वायर बाय टू, और लिमिट क्या है ज़ीरो से फोर। अब फिर वही फॉर्मूला हमने दो क्वेश्चन में पहले ऑलरेडी यूज़ कर चुके हैं, a square minus x square, फिर वही फॉर्मूला अप्लाई होगा। तो फॉर्मूला क्या है, x by two root of a square minus x square plus a square यानी फोर रूट टू का square divide by two sine inverse x by four root two, और लिमिट क्या है four four root two. Clear है। अब करेंगे upper limit minus lower limit, यहाँ फोर का square sixteen divide by two minus zero, यहाँ अपर लिमिट एक्स की value four root two divide by two, यहाँ फोर रूट टू का स्क्वायर, यहाँ भी फोर रूट टू का square plus four root two का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, रूट टू का square two, sixteen into two thirty two divide by two, sine inverse x की value four root two divide by four root two. ठीक है। अब ये फिर minus lower limit, upper limit minus lower limit. अब माइनस करोगे, पहले फोर फिल करना है तो फोर बाय टू, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, सिक्सटीन और टू का रूट टू का square two, thirty two minus two, four का स्क्वायर सिक्सटीन। फिर हमारे पास फोर रूट टू स्क्वायर यानी thirty two divide by two sine inverse x की वैल्यू क्या फिल करनी है फोर, तो फोर, फोर के साथ फोर कैंसिल हो जाएगा तो वन बाय रूट टू। अब यहाँ सिक्सटीन बाय टू हमारे पास क्या आ गया एट, सिक्सटीन बाय टू हमारे पास आ गया एट, और ये four root two four two दोनों कैंसिल, ज़ीरो आ जाएगा। ये thirty two divide by two sixteen, ये दोनों cancel, sine inverse of one. ठीक है। फिर माइनस ये four divide by two two, thirty two minus sixteen sixteen, ये भी हमारे पास क्या आ गया thirty two divide by two sixteen, और sine one by root two किस एंगल पे होता है पाई बाय फोर पे, और ये आ गया हमारे पास eight, sixteen, sine inverse one क्या होता है पाई बाय टू, ये रूट सिक्सटीन क्या होता है फोर, फोर इंटू टू एट, ये इसके साथ कैंसिल, तो ये क्या आ गया हमारे पास नेगेटिव फोर पाई। अब ये एट के साथ एट भी cancel, sixteen pi by two क्या हो गया eight pi minus four pi, eight pi minus four pi four pi square unit answer. तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर फोर्थ। ठीक है, ये भी क्या कौन सा क्वेश्चन था, लाइन और कर्व के अंडर। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। अब जो हमने पहले क्वेश्चन किया बिल्कुल वैसा ही क्वेश्चन है, ठीक है, दोनों क्वेश्चन, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट ही कर रहे हैं हम। तो इसमें भी हमारे पास सर्कल दिया हुआ है और लाइन दी हुई है, ठीक है। सर्कल दिया हुआ है x square plus y square equal to four और लाइन दी हुई है x equal to root three y. पिछले क्वेश्चन में लाइन दी हुई थी एक्स इक्वल टू वाई, यहाँ दी हुई है x equal to root three y, और इसका एरिया भी फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही फाइंड आउट करना है। तो पहले तो डायग्राम बनाते हैं। X square plus y square, circle है x square plus y square, four है तो टू का स्क्वायर, यानी रेडियस क्या दिया हुआ है टू, ठीक है, और लाइन क्या दी हुई है x equal to root three y, ठीक है, यानी ये भी फोर्टी फाइव डिग्री से थोड़ा सा अलग होगी लाइन, ठीक है। तो पहले तो हम सर्कल बनाते हैं, इसका रेडियस कितना है टू, एक्स टू वाई ज़ीरो। अब लाइन, तो फिर वही बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, पहले तो ये पॉइंट फाइंड आउट करेंगे कौन से पॉइंट पे कैंसिल होते हैं, ठीक है। अब हमारे पास यहाँ से y की वैल्यू निकाल लो, y की वैल्यू क्या है एक्स बाय रूट थ्री, यहाँ फिल कर देते हैं पॉइंट फाइंड आउट करने के लिए। तो एक्स स्क्वायर, y की वैल्यू क्या है एक्स बाय रूट थ्री का स्क्वायर और इक्वल टू फोर, तो x square plus x square root three का square three four equal to four, three LCM three x square plus x square divide by three equal to four, तो three x square x square four x square equal to twelve, तो x square twelve by four three, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई रूट थ्री, यानी ये दोनों किस पॉइंट पे इंटर इंटरेक्स इंटरसेक्ट कर रहे हैं रूट थ्री पे। तो फिर वही with respect to x O A B और सी, यानी अब रिक्वायर्ड एरिया फाइंड आउट करेंगे, पहले ओ ए बी का प्लस फिर ए बी सी का, फिर दोनों को ऐड कर देंगे, और लिमिट क्या होगी ज़ीरो से रूट थ्री और रूट थ्री से टू तक। रिक्वायर्ड एरिया होगा area of O A B plus area of A B C. अब ओ ए बी का एरिया क्या होगा, लिमिट ज़ीरो से लेकर रूट थ्री। अब लाइन, क्योंकि ये जो एरिया ये लाइन के अंडर आता है ना, ये लाइन के अंडर आता है, तो लाइन की वैल्यू क्या है एक्स बाय रूट थ्री, तो यहाँ क्या आ जाएगा x by root three d x plus root three से लेकर टू तक। अब ये सर्कल के अंडर है तो सर्कल में से वाई की वैल्यू क्या आएगी टू स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर। अब दोनों को सॉल्व करते हैं, पहले की इंटीग्रेशन क्या हो जाएगी एक्स की x square by two limit zero से रूट थ्री, ठीक है, प्लस अब इसमें फिर वही formula a square minus x square, तो यहाँ क्या आ जाएगा x by two root of a square minus x square plus a square by two sine inverse x by a, और लिमिट रूट थ्री से टू तक। अब यहाँ upper limit minus lower limit, तो one by two root three अलग, अब रूट थ्री फिल करोगे रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, ठीक है, और ज़ीरो पुट करोगे तो वो ज़ीरो आ जाएगा। अब यहाँ अब अपर लिमिट क्या है टू, तो यहाँ जहाँ जहाँ एक्स है पहले टू फिल कर दो, तो two by two, two square minus two square, four by two is two, sine inverse two by two minus lower limit. अब यहाँ root three, root three by two, two का स्क्वायर फोर माइनस रूट थ्री का स्क्वायर थ्री प्लस नीचे लिख रहा हूँ four by two sine inverse root three by two. Clear है? तो यहाँ हमारे पास क्या आ गया थ्री टू रूट थ्री, यहाँ हमारे पास two square minus two square zero हो गया, और यहाँ हमारे पास टू के साथ टू कैंसिल वन, तो sine inverse one is pi by two minus तो root three by two, four minus three is one, तो रूट वन इज वन, यहाँ four by two two, sine inverse root three by two कौन से एंगल पे होता है, ये होता है सिक्सटी डिग्री पे, यानी पाई बाय थ्री। अब हमारे पास आ गया three two root two root three, ये टू के साथ टू कैंसिल, पाई, ये minus root three by two, और ये आ गया हमारे पास टू पाई बाय थ्री, ठीक है। तो अब ये जो रूट थ्री है इसे हम लिख सकते हैं root three into root three, और ये है डिवाइड में रूट थ्री, ये दोनों कैंसिल, ये pi minus root three by two और ये minus two pi by three. तो ये आ गया आपके पास रूट थ्री बाय टू, ये आ गया आपके पास पाई, ये आ गया minus root three by two और ये आ गया minus two pi by three, ये भी दोनों कैंसिल। तो pi minus two pi by three किसके इक्वल आ गया, three LCM, three pi minus two pi by three, तो ये आ गया हमारे पास pi by three square unit answer. तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। दोनों ही क्वेश्चन एक जैसे थे, सिर्फ डिफरेंस क्या था, यहाँ x इक्वल टू वाई था पिछले क्वेश्चन में और इसमें x equal to root three y है, और दोनों में सर्कल गिवन था। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब क्वेश्चन हमारे पास, find the area bounded by the parabola y equal to x square and y equal to modulus of x. ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अब मॉड एक्स आ गया, आपने प्लस वन में पढ़ा है मॉड एक्स के बारे में, ठीक है। मॉड एक्स क्या होता है, X अगर greater than equal to zero हो तो मॉड एक्स एक्स पॉजिटिव आएगा, अगर एक्स लेस देन ज़ीरो तो ये क्या आ जाएगा, नेगेटिव एक्स। ठीक है, अगर greater than equal to zero हो तो पॉजिटिव एक्स, अगर लेस देन ज़ीरो हो तो नेगेटिव एक्स। ठीक है, अब हमने एरिया फाइंड आउट करना है, तो पहले तो हमारे पास x square equal to y है, तो ये कौन सा पैराबोला है, ये अपर पैराबोला है। अब लाइन हमारे पास दो है, एक y इक्वल टू एक्स है और एक माइनस एक्स है। अगर x की वैल्यू वन पुट करोगे तो y वन, x की वैल्यू माइनस वन पुट करोगे, x की वैल्यू वन पुट करोगे तो, यानी पहले तो ग्रेटर देन वैल्यू पुट करोगे तो हमारे पास पॉजिटिव एक्स है, अगर लेस देन वैल्यू पुट करोगे तो नेगेटिव एक्स है। यानी ये हमारे पास ये दो लाइन आएंगी। ठीक है, ये y इक्वल टू एक्स है और ये y equal to negative x. अब हमने ये दोनों एरिया फाइंड आउट करने हैं। ठीक है, थोड़ी डायग्राम अलग बन गई। ठीक है, इक्वल होंगे और with respect to x d x. ठीक है, तो हम ये एरिया फाइंड आउट कर लेंगे और इसको टू के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, तो पहले तो हमने ये पॉइंट फाइंड आउट करना है, ये कौन से पॉइंट पे कैंसिल होते हैं। तो हमारे पास x square equal to y है और y किसके इक्वल है, x के इक्वल है, y किसके इक्वल है, x के इक्वल है, तो ये y की वैल्यू क्या फिल कर देते हैं, x। तो x इधर जाके negative, x common, x minus one, तो x की वैल्यू एक ज़ीरो आ गई और एक वन। तो यहाँ ज़ीरो से लेकर कहाँ तक कैंसिल हो रहे हैं, वन तक कैंसिल हो रहे हैं। ठीक है, तो लिमिट हमारे पास क्या है, ज़ीरो से लेकर वन तक। तो एरिया कैसे फाइंड आउट करेंगे, रिक्वायर्ड एरिया टू के साथ मल्टीप्लाई, क्योंकि एक एरिया फाइंड आउट करेंगे और उसको टू के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे। तो टू लिमिट ज़ीरो टू वन, तो पहले तो लाइन, लाइन की वैल्यू क्या है, एक्स, फिर माइनस ज़ीरो टू वन, अब पैराबोला को सब्ट्रैक्ट कर दो, पैराबोला में y की वैल्यू क्या है, एक्स स्क्वायर। बस अब दोनों को सॉल्व कर देते हैं। तो x की integration x square by two और एक्स स्क्वायर की integration cube by three, limit zero से वन। अब upper limit minus lower limit, तो one by two minus one by three, zero put करोगे ज़ीरो माइनस ज़ीरो, तो ये क्या हुआ, LCM three minus two divide by six, तो three minus two is one by six, ये दोनों कैंसिल। ठीक है, तो हमारे पास आंसर क्या आ गया, one by three square unit answer. तो ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट था। ठीक है, area y equal to x square और y equal to mod of x.
ये हमारे पास जो फर्स्ट एक्सरसाइज का उसके सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, ठीक है। तो आपने ये ट्राई कर लेने और जो क्वेश्चन रह गए वो भी आप एक बार ट्राई कर लीजिए, ठीक है। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। और जो बी एक्सरसाइज है, ठीक है, एरिया बिटवीन टू कर्व्स, ये हमारे सिलेबस में नहीं है, लेकिन सीबीएसई ने सैंपल पेपर में ये क्वेश्चन जरूर डाल दिया, तो इसके भी हम एक दो क्वेश्चन जरूर ट्राई करें। ये सिलेबस में तो नहीं है, लेकिन रिस्क कवर करने के लिए हमें करना चाहिए, ठीक है, क्योंकि सैंपल पेपर में सीबीएसई ने ये डाल दिए हैं। तो ये है क्या, जैसे हमने area between line and curve या एरिया बिटवीन एरिया कर्व का किया था, अब एरिया बिटवीन टू कर्व्स का आ गया, ठीक है। तो कैसे है, जैसे हमारे पास ये कोई क्वेश्चन है, ठीक है, एक डायग्राम बनाते हैं। जैसे हमारे पास ये कोई कर्व है और एक ये कोई कर्व है, ये हमारे पास y equal to F x और ये हमारे पास g equal to F x, या इस y equal to G x लिख देते हैं, ठीक है। दो अलग अलग इक्वेशन है और हमने इन दोनों में कंबाइन एरिया फाइंड आउट करना है, ठीक है, स्ट्रिप डी एक्स। तो कैसे करेंगे, जैसे हमारे पास मान लेते हैं ये ए लिमिट है और ये बी लिमिट है, तो कैसे होगा, ए टू बी, ठीक है, जी एक्स, ठीक है, G x minus F x, नहीं sorry F x minus G x, क्योंकि ये एरिया फाइंड आउट करेंगे और उसमें से जी एक्स सब्ट्रैक्ट कर देंगे। ऐसे करना, बस एक कर्व का एरिया फाइंड आउट करना है, दूसरा कर्व का उसमें से सब्ट्रैक्ट कर देना, ठीक है। तो ऐसे था एरिया बिटवीन टू कर्व्स। अब हम एक दो क्वेश्चन ट्राई करते हैं तो आपको क्लियर हो जाएगा। अब ये हमारे पास एरिया बिटवीन टू कर्व्स का क्वेश्चन है। Find the area of the region bounded by the two parabola y equal to x square और x y square equal to x. तो ये दो पैराबोला गिवन है हमारे पास, पहला है x square equal to y और दूसरा है y square equal to x. एक तो upper parabola x square equal to y और ये है एक्स स्क्वायर, और दूसरा है लोअर पैराबोला, यानी sorry equal parabola x axis के राइट पैराबोला। ये हमारे पास y square equal to x और ये x square equal to y, और हमने ये एरिया फाइंड आउट करना है, ठीक है। और फाइंड आउट कैसे करेंगे, विद रिस्पेक्ट टू एक्स, ठीक है। अब एरिया फाइंड आउट करने के लिए पहले तो हमें ये मालूम होना चाहिए ये किस पॉइंट पे कैंसिल होंगे दोनों, ठीक है। ये फाइंड आउट करने के लिए देखो हमारे पास x square equal to y है, ठीक है, तो यहाँ क्या है y square equal to x है, तो वाई की वैल्यू यहाँ फिल कर देते हैं, y square equal to x है, तो वाई की वैल्यू हमारे पास क्या है एक्स स्क्वायर, तो यहाँ क्या आ जाएगा एक्स स्क्वायर का square y square equal to x है भाई, एक्स स्क्वायर का स्क्वायर इक्वल टू एक्स, तो एक्स की power four equal to x, तो x इधर जाके डिवाइड हो जाएगा, तो x की power four divide by x equal to one, तो x के साथ x कैंसिल, तो x की क्यूब इक्वल टू वन, तो x की वैल्यू क्या आ गई वन की पावर वन बाय थ्री, तो x की वैल्यू क्या आ गई वन। यानी ये दोनों किस पॉइंट पे कैंसिल हो रहे हैं, वन पे, ठीक है, किस पॉइंट पे ही एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं, वन पे। अब एरिया क्या होगा, एरिया होगा लिमिट ज़ीरो से वन, तो हमने क्या फॉर्मूला पढ़ा था, f x minus g x, तो पहले ये पैराबोला का एरिया फाइंड आउट करेंगे और इसमें से ये पैराबोला सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो यहाँ हमारे पास y की वैल्यू क्या आएगी, रूट एक्स माइनस, यहाँ वैल्यू की y की वैल्यू क्या होगी, एक्स स्क्वायर, यानी इस पैराबोला में से इस पैराबोला को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। ये पैराबोला में y की वैल्यू रूट एक्स है, इस पैराबोला में y की वैल्यू क्या है, एक्स स्क्वायर है। अब इंटीग्रेशन करते हैं, रूट एक्स की integration x square by two, sorry root x की integration x three by two divide by three by two और एक्स स्क्वायर की integration x three by three limit zero से वन। अब थ्री बाई टू को क्या लिखेंगे, टू बाई थ्री और minus x cube by three. अब upper limit minus lower limit, अब अपर लिमिट फुल करो, फिल करो पहले वन, तो टू बाई थ्री वन की power three by two minus one by three minus lower limit, तो ज़ीरो ज़ीरो फिल करोगे तो ज़ीरो ज़ीरो। अब वन की पावर कुछ भी हो तो वन ही रहेगा, तो two by three minus one by three, तो one by three square unit आपका आंसर। तो ये था एरिया बिटवीन टू कर्व्स। तो हमने एट चैप्टर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर लिए और एरिया बिटवीन टू कर्व्स ये सिलेबस में नहीं था लेकिन सैम्पल पेपर में आया था, इसलिए तो हमने इसका एक क्वेश्चन कर लिया। आप रिस्क नहीं ले सकते इसको छोड़कर, आपने क्वेश्चन ट्राई कर लेने हैं, ठीक है। तो ये था हमारा पूरा चैप्टर एक ही video में। Thanks for watching and subscribe the channel and share with your friends.